मुझे उसमें अभिमन्यु बनाया गया, क्योंकि वो अभिमन्यु उस युद्ध में लड़ते हुए मारा गया था।
यानी यूँ कहें कि उपचुनाव से पहले बीजेपी का दामन भी थाम सकते।
कि ये ऑडियो क्लिप्स मुझे खुद मुख्यमंत्री Ashok Gehlot ने पेन ड्राइव के माध्यम से दिए और मुझे सर्कुलेट करने के लिए कहा। मैंने वही काम किया। मेरा सीधे तौर पर फ़ोन टेपिंग से कोई लेना देना नहीं है। तो अब आगे की जांच उनसे की जाए।
Phone Tapping मामले में दिल्ली पुलिस की पूछताछ जारी है। पूर्व सीएम Ashok Gehlot के पूर्व ओएसडी Lokesh Sharma लगातार दिल्ली पुलिस को सबूत है वो पेश करने में लगे हैं और सारी जानकारी उनकी तरफ से दिल्ली पुलिस को दी जा रही है। खास बातचीत के लिए Lokesh Sharma हमारे साथ हैं। सर, लगातार आप दिल्ली पुलिस बुला रही है, जा रहे हैं, किस तरह के सबूत उनको दिए गए अभी तक?
देखिए, दिल्ली पुलिस के पास तो मैं लगातार पिछले तीन वर्ष में जितनी बार भी मुझे बुलाया गया है नोटिस दे के, मैंने हर बार वहाँ उपस्थित होने का प्रयास किया है। और इसी कड़ी में 25 सितंबर को भी मुझे बुलाया गया, लेकिन एक हफ्ते में दूसरी बार मुझे फिर तीन अक्टूबर को बुलाया गया। तो आप सबको मैं यही बताना चाहता हूँ कि 25 सितंबर को जो मेरी पूछताछ हुई थी लगभग पाँच घंटे की, उसमें मैंने एक सात पेज का रिटर्न में अपना स्टेटमेंट वहाँ दर्ज करवाया था और उस स्टेटमेंट में मैंने सारा ब्यौरा सिलसिलेवार की घटना किस तरह से हुई, कैसे हुई, 16 जुलाई 2020 को क्या हुआ था, वो सब कुछ मैंने उन्हें बताया। और अब तीन अक्टूबर को उस घटना से संबंधित सारे सबूत मैंने Delhi Crime Branch को सौंप दिए। सबसे मुख्य सबूत था कि जब मुख्यमंत्री Ashok Gehlot ने मुझे सरकारी निवास पर बुलाकर जो पेन ड्राइव दिया, जिस पेन ड्राइव में वो कथित रूप से तीनों ऑडियोज़ थे जिन्हें मुझे वायरल करने के निर्देश दिए गए थे मीडिया सहित पूरे प्रदेश को, तो वो मैंने जो पेन ड्राइव था वो उनको हैंडओवर कर दिया कि ये पेन ड्राइव मुझे खुद मुख्यमंत्री Ashok Gehlot ने दिया। दूसरा, चूँकि पेन ड्राइव से सीधे तो सर्कुलेट किया नहीं जा सकता था, मैंने पेन ड्राइव से उस कंटेंट को जिस लैपटॉप पे लिया वो लैपटॉप भी मैंने उन्हें बतौर सबूत प्रस्तुत कर दिया कि इस लैपटॉप पे मैंने कॉपी किया था। और फिर उस लैपटॉप से जिस फ़ोन के माध्यम से आप सभी लोगों को मैंने WhatsApp द्वारा वो कंटेंट, वो ऑडियोज़ जो भेजे थे, वो डिवाइस भी मैंने उनको बतौर सबूत पेश कर दिया है। तो ये मुख्य सबूत हैं उस दिन की घटना के जो मेरे पास थे, वो मैंने दिल्ली पुलिस को सौंप दिए हैं।
क्या लगता है आपको तत्कालीन Congress सरकार के बवंडर में आप पूरी तरह से फंसते हुए नजर आ रहे हैं?
देखिए, उस वक्त मेरी जिम्मेदारी थी, मैं एक मुख्यमंत्री के ओएसडी के रूप में काम कर रहा था और ओएसडी होने के नाते चूँकि मैं मीडिया देखता था, स्पेसिफिकली आईटी देखता था, तो मुझे मुख्यमंत्री जी का जो भी आदेश होता था मैं उसकी पालना करता था। तो उस वक्त तो ये सब कुछ पता ही नहीं था कि क्या होने वाला है, क्या आगे होगा। मुझे जो निर्देश दिए गए मैंने उनकी अनुपालना की, क्योंकि पॉलिटिकल क्राइसिस था। और उस घटना के बाद वो जो ऑडियोज़ रिलीज़ हुए, उसके बाद आप सभी को पता है कि किस किस तरीके से राजद्रोह के मुकदमे तक दर्ज हुए।
खुद महेश जोशी जी ने जाके एसीबी में केस दर्ज कराया। फिर सब कुछ सेटल हो गया, सरकार बच गई। बेसिकली जो एक माहौल बना था कि सरकार अल्पमत में है, सरकार गिरने वाली है, तो वो सब कुछ नहीं हुआ, सरकार बच गई और सब कुछ शांत हो गया। लेकिन 2021 में मार्च में जब गजेंद्र सिंह जी ने, जो तत्कालीन केंद्रीय मंत्री थे, उन्होंने मेरे खिलाफ एफआईआर दर्ज करवाई, उसके बाद ये परेशानियाँ प्रदेश में उत्पन्न होनी शुरू हुई, चाहे वो खुद मुख्यमंत्री जी हों या बाकी अधिकारी हों, वो सब इस बात को लेकर चिंतित और परेशान होने लगे कि अब क्या होगा आगे। हालांकि मुझे खुद मुख्यमंत्री जी ने ये आश्वासन दे रखा था, ये भरोसा दे रखा था पूरी तरीके से कि चाहे हमें सुप्रीम कोर्ट जाना पड़े, आप निश्चिंत रहिए, आपको कुछ नहीं होने देंगे। ये उनके वाक्य थे। तो जब प्रदेश का मुख्यमंत्री आपके ऊपर इस तरीके से हाथ रखे और आपको संरक्षण प्रदान करे, तो मैं कौन होता हूँ जो मुझे डर लगे किसी बात से या मैं चिंता करूँ किसी चीज़ की। तो इस वजह से सारी चीज़ें वो होती चली गई। लेकिन बाद में मुझे ये महसूस होने लगा कि इस पूरे प्रकरण में सरकार तो बच गई, सरकार पूरे पाँच साल चली, मुख्यमंत्री Ashok Gehlot पाँच साल मुख्यमंत्री रहे, लेकिन धीरे-धीरे समय निकलने के बाद मुझे ये एहसास कराया जाने लगा कि इस पूरे घटना के दोषी सिर्फ आप हो, यानी Lokesh Sharma इस पूरे घटनाक्रम का दोषी है। जो काम लोकेश ने किया ही नहीं, Phone Tapping लोकेश नहीं कर सकता, वो उसके क्षेत्राधिकार में ही नहीं आता। तो जो काम मैंने किया ही नहीं उसके लिए मैं क्यों प्रताड़ित होता रहूं अकेला, मैं खुद क्यों परेशान होता रहूं, मेरा परिवार क्यों सफ़र करे इन सब चीज़ों के लिए। तो बाद में मैंने पूरा जो सच है पूरे प्रदेश की जनता के सामने और जांच एजेंसीज के सामने रख दिया कि ये ऑडियो क्लिप्स मुझे खुद मुख्यमंत्री Ashok Gehlot ने पेन ड्राइव के माध्यम से दिए और मुझे सर्कुलेट करने के लिए कहा। मैंने वही काम किया। मेरा सीधे तौर पर Phone Tapping से कोई लेना देना नहीं है।
दिल्ली पुलिस ने पूछताछ की होगी, आपने Ashok Gehlot का नाम भी लिया कि उनसे भी पूछताछ होनी चाहिए, प्रशासनिक अधिकारी भी इसमें लिप्त होंगे, कौन-कौन से प्रशासनिक, प्रशासनिक अधिकारी थे जिनसे भी पूछताछ होनी चाहिए?
देखिए, जब भी किसी व्यक्ति के फ़ोन को सर्विलांस पे लिया जाता है या इंटरसेप्ट किया जाता है तो पूरा एक सिस्टम होता है, वो गृह विभाग के अंतर्गत आता है। अब चूंकि गृह मंत्री स्वयं मुख्यमंत्री Ashok Gehlot थे, गृह विभाग में एक स्पेशल सेल होता है जो इंटरसेप्शन का काम करता है। तो जब भी किसी के फ़ोन को सर्विलांस पे लिया जाता है तो अनुमति होती है, पूरा एक लीगल प्रोसेस होता है। उसमें चीफ सेक्रेटरी भी शामिल होते हैं, उसमें होम सेक्रेटरी भी शामिल होते हैं, उसकी जानकारी डीजीपी को भी होती है, प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू सीएम को भी सारा कुछ पता होता है। तो ये तमाम अधिकारियों को उस जो भी इंटरसेप्शंस हुए, वो लीगल हुए, इलीगल हुए, या जो भी सर्विलांस पे रखे गए थे, क्योंकि विधायकों की फ़ोन भी सर्विलांस पे थे, तो वो सारी जानकारी इन तमाम अधिकारियों को थी। इसलिए सारी पूछताछ उन लोगों से होनी चाहिए कि वो ऑडियो क्लिप्स जो उस पेन ड्राइव में मुझे Ashok Gehlot जी ने दिए, उसका इंटरसेप्शन लीगल था या इलीगल था, ये सब कुछ जानकारी या तो स्वयं मुख्यमंत्री Ashok Gehlot बताएंगे जो तत्कालीन मुख्यमंत्री थे, या बाकी के अधिकारी जिन्होंने उनको वो सब कुछ उपलब्ध कराया वो बताएंगे।
सचिन पायलट गुट जब मानेसर कांड हुआ था, लगातार सोशल मीडिया के जरिए लगातार बयानबाजी करने में लगा था, लेकिन अब सचिन पायलट और उनके गुट के जो विधायक हैं, पूर्व में विधायक रहे, अब शांति बनाए हुए हैं, किस तरह का बयान नहीं दिया जा रहा Phone Tapping मामले में।
देखिए, ये तो सब एक राजनीति का हिस्सा है कि उस वक्त जिस तरह की परिस्थितियाँ थी, उन परिस्थितियों में कौन किसके साथ कैसे खड़ा था, किस तरह की बयानबाजियाँ हो रही थी, वो सब एक राजनीति का हिस्सा है। लेकिन मैं उस राजनीति का हिस्सा नहीं बनना चाहता। मैं सीधे तौर पर बड़े स्पष्ट रूप से एक ही बात जांच एजेंसियों को भी कह चुका हूँ और प्रदेश की जनता के भी समक्ष रख चुका हूँ कि फ़ोन टेपिंग में मुझे ज़बरदस्ती उलझाया गया है। एक चक्रव्यूह रचा गया जिसके तहत मुझे उसमें अभिमन्यु बनाया गया, क्योंकि वो अभिमन्यु उस युद्ध में लड़ते हुए मारा गया था और मैंने अपने बचाव का तरीका ढूंढ निकाला, इसलिए आज सब आप सब लोगों के सामने बैठ के मैं बात कर पा रहा हूँ।
चर्चा ये भी चल रही है कि Lokesh Sharma कभी भी, यानी यूँ कहें कि उपचुनाव से पहले बीजेपी का दामन भी थाम सकते हैं।
देखिए, चर्चाएँ तो बहुत तरह की चलती हैं, राजनीति में क्या होने वाला है ये किसी को नहीं पता होता, लेकिन ये कोरी अफवाहें हैं। मेरा बीजेपी से कोई संपर्क नहीं है। मुझे लोग ये भी कहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के दबाव में आप ये बयान दे रहे हो या Congress के किसी नेता के दबाव में ये बयान दे रहे हो। मैं सबको स्पष्ट कर देना चाहता हूँ कि इस पूरे घटनाक्रम में बीजेपी और Congress के किसी नेता का कोई लेने देना नहीं है। अब ये चूंकि पूरा व्यक्तिगत रूप से मेरे ऊपर आ गया, मैंने कहा ना कि जो काम मैंने किया ही नहीं उसके लिए मैं क्यों प्रताड़ना झेलूं, मैं क्यों बार बार वहाँ जांच एजेंसियों उसके समक्ष जाऊं, क्यों मेरा परिवार सफ़र करे कि जब मैं सुबह जाता हूं रात तक नहीं लौटता हूं तो क्या हालत होती है मेरे परिवार वालों की। तो इन सब चीज़ों की वजह से जो सच है वो मैं सबके सामने रख रहा हूँ। अब आगे की जाँच पूरी तरह से मुख्यमंत्री Ashok Gehlot से होनी चाहिए, क्योंकि वो पेनड्राइव उन्होंने मुझे दिया था। अब तक जांच एजेंसी मुझसे ये पूछती थी कि आपके पास ये ऑडियोज़ कहाँ से आए। जब मैंने उनका ये जवाब दे दिया कि ये ऑडियो क्लिप पेन ड्राइव में खुद मुख्यमंत्री Ashok Gehlot ने अपने सरकारी निवास पर मुझे दिए हैं, तो अब आगे की जांच उनसे की जाए।
तो ये थे पूर्व ओएसडी Ashok Gehlot के, जिन्होंने कहा कि जांच एजेंसियां जिस तरह पूछताछ कर रही है, हर एक सबूत जांच एजेंसी को उनकी ओर से दिया जा रहा है। अब लेकिन जिन्होंने Phone Tapping कराई, इन्होंने Ashok Gehlot का भी नाम लिया, इसके साथ साथ ही कई प्रशासनिक अधिकारी भी Phone Tapping में लिप्त थे, इनसे भी पूछताछ होनी चाहिए। Basant Pandey, TV9 Jaipur.